लोस्तो सब्स्रीर है यहां बन जाए, यहां बन जाए, यहां इस ही जुताबदी प्रसाइब जुशुक्यादी सीसे हो जाया है कर दो प॥ाझा नियुडेक द्भी। कर द्यूजुनर विलिक ए के व्यूजुनर व plu तो… अवा चालू रुपलाई था स्वहुआ हो रूप बढ़ाई था स्वहुआ शो हम लग लगां यह गोड़ाई मध्यरेखास से लिख है यह खेसी भी रहा है मेद आढ आढ आख वाए मेद पर दिखास को हो अज़ंग कि अग्रेट नग्रेटा याल्वा याल्वार शॉट नग्रेटा भर्वार याल्वाजयां बिर पहुंच आएका? तो नो टेप टेप है नो वो दरवाज़क निखे रखा हूंगा हमारे पच्चे दो, तीन और देखते हैं बच्चे थारी थी और आपके सुझी हो शोड़े से टेश टेफ़ी भी मा बहुली कि इनका प्रोग्राम के सुझी तो मिलेगा इसक्य सब चलता है और अच्के वानी रहा? और खरोज ख़वर मीने रहा जब ख़वर भाद में रहा अभी तो खराब बंडी हुगा ता नीगा तोड़ा उपाद एक एक उरा प्रेनना मिले कि पराद जहीं नहीं असा नहीं प्रेणना वाली बाक्सित अंदर से को नुखुश्वाइब। ते ते माधरम् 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 वानरी मैंधरम् स्टेड बादी मीडिया के मात्यां सी यो प्रेसिक्षन प्राथ कर चुके हैं, हमारे सम्मानी और कंस्कार दानी के सम्मानी आजिक हो पुए होते हैं, हम उटा है जैसी सालगर और अभिननन दखते हैं। श्री राजिय दीच्षे की का इत्यासिक उद्वोनत कुछ इच्छाहों में, बीप प्रजुणान के लिए हमारा अन्वोज स्री बजांग केडिया दी, श्री परवंग वृतम और श्री राक्षमार अग्वाल इए, श्री व्यादासरमा इच्छी श्री पूरेसिंगी, श्री युथेत गोया इए, श्री रामिष्णी श्रमा इच्छी, स्री सन्या एद्रवाल जी, स्री धयास्वागा जी, स्री जय वहिंची, स्री रवीक सांड़ा जी से वी अमारा अम्रोग. प्रश्टे नहीं तो, प्राइब करने से एकाझने से के लिए जये जरेखाना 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 है इड़ अप्राइब लाग भी आपक्राइब अगल पूम जेडी की महिला प्रवारी की मेंडल के बाई श्री स्लागर की इस कर्दा श्री राधी जीक्सित जीके रुष गोदा विडा भाई यहां पहुत पुटल है और जियाथा सीख्ड तो मैं आपके कास में मंद पर आपसे भाज करेंगे स्वामी जीका एक भाज राष्क धर्म से बड़ा कोई धर नहीं राष्क हित से राष्क जेव से बड़ा कोई देव नहीं राष्क हित पर वो पली है हर समय हर सास में हर सूट में राष्क जेव चिंता और यहीं उनकी चेंता से अपिक्षा है कि वह हर समय राष्क के विशाय में सूटें राष्क के विशाय में हम क्याम करें कि इंदी प्रवारी श्री संजय है अग्रवाल जी से हमारा अनुरोद युए इक से जीव और मैं पर्वाल जी भारत माता की वंदेव वंदेव बिलास्को के बिलास्क कि इस पावंधति पर परंसद्य राजु भाई जो पुर देश में भारत क्या था और आज भारत क्या हो गया है और यदि हम इसी प्रकार से सोते रहे जाई पर भी हांक बल्ली की रहे तो भारत की दूदसा और कित्री भिला सकती है इन सबकी चेवाउनी आपको दे करके आपके अंदर के स्वाइवान को जगा रटके और इक नए भारत कर निरुवान आप स अधार से हमारे फ्रम वजश्वी व्यक्ता अमने राजी भाई जी यहां को उपस्तित हो चुके हैं और यह संक्या अमुरन बाहर भी बैट करके राजी भाई को सुनना चाहे लई है तो मैं आपके बीच में और राजी भाई के बीच में कोई ब्योधान ना बनता होगा पुर्ण नगर से सभी सम्माने में नागरिक बंदो मुंच परहसी नाच्टी सभा में सभी अधेमा मैं आप सब का बहुत आभार ब्योंच करता हूँ कि आप यहां उपस्तित हैं और मुझे राप से सम्मान करने का समय निल रहा है सबसे पहले भारत्स्वा अभिमान और पतिंदली योग सभी की के सभी पराविकारियों का अधारी हों जिनों ने आज यह व्यवस्था की और मुझे आपके सामने बात करने का में का बिला मैं अहिवान के विश्वर में बात करने आया हूँ और आपसे मेरी बिलंबर कात्मा है कि गित के पास भी मोबाइल फोल है वो उसको या तो साइलेंट मोर में रखे या बन कर दे अब पांच जिन्वरी 2009 को अब दीवे दीवे यह आंदोलन भारत के 600 जिनों में पहुँच करा इस आंदोलन में लगब दू लाख पचास हजार योग सिक्षक अपनी सिवाएं दे रहे संपूर्ण समर्पूर्ण भाव से और निस्वार्थ भाव से इस आंदोलन को आगे पढ़ा रहे अब ये दो बर्शों में करीब 11 लाख योग सिक्षक और इसमें आने वाले और दो बर्शों के बारत तचासदर योग सिक्षक हमारे पास पूँगे तब हम भारत के गाओं गाओं तक इस आंदोलन को पहुँचाएंगे आपके मन मैं प्रशनाएगा कि इस आंदोलन का उदेश क्या है इस भारत स्वाभिमान के आंदोलन के दो प्रमुख उदेश है पहला उर्देश्य है भारत के हमारी भारत में हरेट नागरिक को निरोगी और स्वस्त बनाने के लिए हमारा जो अभ्यान है योग कानायाम और आयुर्देग की मदद से उस अभ्यान के तहट हर दिन हम एक लाख योग कशाएं लगाते हैं और एक लाख योग कशाओं के माधियम से हर दिन लाखों भरत वासियों को हम प्रा하याम सिखाते हैं पर फूजनीय इस्वामी रामदेड जी आस्ता चैनल के माधियम से हर दिन सब्छब पांच से सार साथ बजे तक हम अधरत वासियों को प्राहयाम सिखाते हैं आसका चर्करा्णल भारत में तो आता ही है, डुनिया के करीब एक सो श्यान प्न्य उख सिखाते हैं, आयववेद की बारे में बिताते हैं. और यह कारी हम्ने इसलिए शुरू किया है। कि इस कारी की भारत को बहुत जरूरत है। हमारे देश को इस समय बहुत अधिक जरूरत है यूँग प्रायाम और आयुदेख की, बहुत अधिक लोग बीमार हैं, सारे भारत देश में बीमार लोगों की संख्या कितनी है, ये भारत सरकार के आँख़ों से आँ समझ सकेंगे, अपने भारत में करीव 120, इसका मतलब ये हुआ कि असी प्रतिशक भारत दीमार है, इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक परिवार में 5-10 माले जाएं, तो हर एक परिवार में और सतन 4 लोग दीमार है, हमारे देश में लगवग 24 करोब परिवार हैं हर परिवार में और सब्सक्राइब बीमार है सबसे बड़ी वो बीमारी है हमारे देश में पूरों की करदा हमारे भारे देश में सबसे बड़ी बीमारी है अनीमिया लगवग हमारे देश की 40 करोब आता हैं बहने किस एनेमिया बीमारी की शिका है। और तीस करोर भाई हमारे जोश में पूश्ट किस बीमारी के शिका है। सब्तर करोर लोग नो एनेमिया नाम की बीमारी से ही तोलेती है। यह सबसे बड़ी बीमारी है समिठा के इसाथ से। इसके बाद सरकारी आंपली बाते हैं, कि पांच कुरोर सतर लाफ वोगों वो भारत में डाइड़कीस हैं. और ये इतनी खतरनाफ चीजी से पैल रही है डाइड़कीस, कि हर दू मिनट में एक ब्रैक्टी की मौत हो रही है, स्टेट यू डाइड़कीस से. हर दो मिनट में इत व्यक्ति मल जाता है डाइडिपीस के पारण और हर एक मिनट में कोई अपोई ऐसे कॉम्पीकेशन सो जाते हैं डाइडिपीस के कि व्यक्ति का जीवन हमेशा के लिए सराव होता है या तो पिद्नी फेल हो सकती है या तो यीवर ने कुछवड़ी को आँखों के रोग है कोर सारे भारत वासी हैं जिनको आँखे में मुदू कोमा है रेजिन एंडिटेच्मेंट है मायोपिया है कर देब लाइन ऐस है नाइफ लाइन ऐस है और खरुण भर्णवासियों की आन्कोंपे चरणी प्रुणमां है अस्तवह हैं पृंकियल अस्तवह चूबल्पृ अ tallest है इसी तरह से सव्त परूण भर्णवासी है जिंको भुटनों में डर्द है किमर में डर्द है हम जिसको अर्थराइटिस कह साटे रखिया, संधिवा, यह सक्रेट रोगों को है 20 करोर भारतवासी ऐसे हैं जिनको या तो हाइपरटेंशन है या हाइसोपेंशन है या तो उनका ब्लद प्रशर बढ़ गया या तो बहुत कम है और 27 करोर भारतवासी हों के बारे में सरी हैं जिनको हर समय कुछ नपुद बीवारी है या तो उनको ये सब सूख्ष्मोशक तक्तों की कमी के चंते बच्चे या तो शारिरिक निकलांग है या मानसिक निकलांग है और ये भारत में लाखों बच्चे हैं जिनको प्रोटीन बहुत कम है जिनको कार्वोहेड्रिट्स पूरे नहीं मिल पाते जिनके शरीर में विटेमिन्स की कमी है शरीर की आवश्यक्ता की पूर्ती करने वाले रसानी तक तो नहीं है और ये कारण हैं हमारी माताओं में फूम की कमी होने का अपने वाहरत में बड़ी जुर्भावी की स्थिति है कि एक साल में दो करोड अड़ीस लाख बच्चों पैदों होता है इसमें से चप्पन लाख बच्चे जन्द लेने के कुछ महीनों में और कुछ हेकाट साल में मर जाते हैं असी से नब्य लाख बच्चे मान से एक तरफ सर्कार बहुत साली सोना है बढ़ा रही है चिकित साथा तंत्र बहुत बढ़ा हो गया मैं आपको कुछ पुराने आकरण आकरणों के हिसाब से करूँगा आपको अंदाज़त लगेगा जैसे हम 1954 में इस देश में दवाएं बहुत कम बनाते थे भारत में दवाएं बहुत कम बनते थे दवा बनाने वाली मुश्किन से दस बारेव कमपनियां होती थे आज भारत में दवा बनाने वाली कमपनियों के संट्रोज है हेक्स्ट है, पार्टेटिस है, जर्मन ब्रैनेडीज है, एबी रही है, प्रेंग्वेक्सी है, कैडिला है, सिकला है, टॉर्रेंट है, ऐसी 24,000 कर्पणिया है, इसके आप 84,000 दवाइं बन रहे हैं, तो दवाओं की कोई कमी नहीं है इस देश में, फिर बीमार में भी प्रश् और यह बात कहूँ आपसे, जब 1951 में हमारी जन बनना शुरू होई थी, तब पता चला था, कि भारत में हॉस्पीटल्स बहुत कम थे उस समय, गिने चुने उंगलियों पर 15-20 हॉस्पीटल्स हुआ करते थे पूर देश में, आज भारत में 36,000 हॉस्पीटल्स, सरकारी उस गुर्प की मैकसिमम मेडिसिन हमारे बच्चों को दी जाती है, और जब हमने रिसर्च किया तो पता चला, कि ये निमू सुलाइट मेडिसिन दुनिया के सौ से ज़्यादा देशों में 20 साल पहले बहन हो चुकी है, अमेरिका में ये मेडिसिन बहन है, कनाडा में बहन है, ज दुनिया के सबसे अमीर जो और विक्सित देश माने जाते हैं, वहां तो सब जगे बंद हैंगी, और दुनिया में जो कम अमीर और कम विक्सित माने जाते हैं, वहां भी बंद है, कारण बहुत साइड इफेक्स हैं इस दुनिया के, हजारों बच्चे दुनिया में इस लिम इसलिए दुनिया बर के डॉक्टर सब क्विलो किनॉल का प्रस्पिक्शन बंद कर चुके हैं, ऐसे ही दो मेडिसीन हैं, मैक्साफॉर्म और एंट्रोगायोफॉर्म, कि दुनिया बर में बंद हो चुकी हैं 25-30 साल पहले, कहीं देशों में 40 साले पहले बंद हैं, लिकिन भार में तो ध्रड़ली से भिक रहे हैं, और दुरुभादी से ऐसी भारत में 83,650 दवाएं भिक रहे हैं, मैंने तो 2-3 कई नाम लिए, क्योंकि समय की बहुत कमी हैं, ज्यादा देर में इसमें बातते ही कर पाऊँगा, लेकिन आपको मैं कहना चाहता हूं कि इतना बड़ा चित्र में चल रहा है, कि जो जहरी लिए दवाएं हैं, वेकार की दवाएं हैं, जिनकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है, वो हमें खिलाए जा रहे हैं। आप बूलेगे इसका कारण क्या है? इसका कारण है व्रष्टाचा, करप्ष़वादी ऐसी हैं, जो दूसरे देशों से आई हैं, मंटी नैशनल से, विदेशी कंपड़ी हैं, और वो ऐसी दवाएं बना रही हैं, जिनको वो अपनी देशों में नहीं बनाते हैं। मैं आपको नाम लेकिवत हूं। एक बहुत बड़ी कंपड़ी हैं, उसका नाम है प्रॉक्टर इंदियावर्ट, ये अमेरिका स आई हैं। और ये भारत में एक ऐसी दवा बनाती हैं, जिसको अमेरिका में वो कभी भी नहीं बना सकते हैं। क्योंकि अमेरिका में वो मेडिसिक कई साल पहले बन दो चुकी हैं। आराम से मिल जाएं। कोई तकलीफ नहीं जाएं। और अगर चोटी-बोटी कोई तकलीफ प्राइम मिनिस्टर आफिस तो दिल्कुल ब्रीफ कर सिग्मम दे सकता है। आपको प्राइम मिनिस्टर आफिस से में जाएं। जहर बनाने का लएक से, मिलता है। मैं ये ऐसी हवा में बात नहीं करना। एक अमेरिकल कंपोणी हमारे हां आई थी यूनियन कारबाई। इसक आपको एक ऐसा जहर बनाना था जो दुनिया आगे कहीं नहीं बनता है। वो इसको प्रेस्टी साइड इसक्टी साइड के लिए इसतेमाल करना। उसका नाम उना। उनके घरों के बिजली के पिल कंपनिया पेकर इतना अभरभा है इसकी एसकी एसकी तेदें। करते हैं डॉक्तर के तैयर को लालेश देते हैं कि अभरभा है प्रेस्टी सब्सक्राइब करते हैं कि इसका तरोड़ आप इतने घरों तो कहते हैं हम क्या चालीस लाद उपर खर्च करके हमने अंभी किया। पचास लाग खरच करके उनने अमेस किवा, किसी बेंग से हमने करजा दे रखा है, तो हम कहां से निकाने की हमा कैसे है? हाँ, यह डॉक्टर बनते हैं, तो यह तःयार ही करका है कैसे से लूटना, काहा है, और पढ़ायी भी उनको ऐसे ही करनी है, सेवा के लिए कोई न कि भी निगलता उसको कहो पही गाउम में जाके सेवा देनी हमाही को न तयार की न दे में, घर आपे हमाई के, कि टेक्स के पै कुछ को तयार करो ताकि गाओं में लोगों की तुसेवा हो, क्योंकि ये 5-6 साल वाले तो जाने कोई तयार दे, क्योंकि गाओं में किसको लूटे ने? हाँ, इस ये तो नहीं काते हैं, लूटे ने किसको भाई, कौन मिलेगा हमाँ लूटने को, गरीब आदमी है, कहां देगा पैसा, समस्या का समाधान क्या, इसके दो समाधान है, पहला समाधान है, कि हम सब लोग जो बीमारियों पर खर्च करने की हैसियत वाले लोग हैं, हमार हमारे जो पैसे खर्च करते हैं, डॉक्टर सी में आते हैं, मैं भी उसे में आता हूँ, तो एक रास्ता तो ये है कि आप सब इस फालतू दवाओं के दुश्चक्र से बचने, अगर बीमारी से बचना है तो, आप इस फालतू दवाओं को ना खाएं, कम से कम वो दवाओं बिल्कुल ना खाएं, जो दुनिया में कोई नहीं खा रहा हैं, और कुछ दवाओं के नाम तो यहां करने हैं, एस्परिन, डिस्परिन, नोबालजीन, एनलजीन, परसीट, हमोले, स्टक्रमाइसिन, टेरामाइसिन, बरालगन, पूटा जो, ऑकसिफिल पूटा जो, उनको इन दवाओं को कोई नहीं खा रहा हैं, आप मत खाओ, और इसके साथ साथ अगर हिम्मत है आप में, तो मैं तो आप से कहूँगा कि एक कदम और आगे बढ़ाओ, बेइमान डॉक्टर को कभी भी मत जाओ, उसके पास मत जाओ, मेरा कहना है, बीमारी से नहीं, बेइमान डॉक्टर से बचुट, अगर नुकसान हो रही है, वो दवाएं मत खाओ, एक एक दवा के सौसो साइड इफेक्स हैं, वो कभी भी मत खाओ, और ऐसे बेइमान डॉक्टर के पास मत जाओ, जो फाल्टू आपरेशन करते हैं, बहु वो बड़ा कमिशन को रहे हैं, हाँ, एक ही मैरत में पता चलता है, बेइमान पौन है, और इमान डॉक्ट, आपको एक बीमारी है, एक ही दवा काफी है, चिकित साथ इज्ञार ये कहता है, सिद्रान दोता है, ये कहा जाता है, एक बार में एक दवा परियापत होती है, आपका मेडिकल इंशुरेंस है तो समझ रहे हैं तो पूछ इसलिए ला रहा है कि कितनी जेब काटू इसकी अंदाजा लगा रहा है और ऐसी ऐसी लूट मची है एक दो बात और कहूं आप सब घृतीजी की लोग हैं एंजियो प्रास्की का जब आप आप आपको अपरेशन कर रहा हैं हिर्दय तक उनमें कहीं रुकावट है तो उसको हटाने के लिए कि स्कृल डालते है उसको चौडा करने के लिए लडी को वही होती है जो बॉल पं में आपको देखी है बस उसके ऊपर एक मैडिसिन का पोड किया जाता है वो इस्कृ मात्र दस रुपए में बंती ह और आपको जब डाजी जाती है तो बिल उसका डेड़ से दो लाफ रुपए पूता है, लूप की खुली छूट है एंजियो प्लास्की, और अगर आप बिलास्पुर में एंजियो प्लास्की कराएं, तो हो सकता है, साथ सत्तर अजार लगे, वही एंजियो प्लास्की गाये कराएं, तो लाफ रुपए लगे, दिल ली चले जाएं, डियर से दो लाफ लगे, मुबई चले गाएं, तो तीन लाफ तक लग सकता है, ओपरेशन एक ही है, कीमत सब जगे अलगे लगे, क्योंकि आज तक सरकार ने इस सर्विस को रेगुलेट करने का कोई कानून नहीं ब अब जहां से जहां तक स्प्रिंग है, वहां तो ब्लट का फ्लो अच्छा है, लेकिन स्प्रिंग के आगे और पीछे फिर ब्लॉकेज हो जाएगा, तब क्या करोगे, आपका तो दू लाफ बितार हो गया, अगर आपके ब्लट में ब्लॉकेज करने की टेंडेंसी है, तो कि इतना भी एंजियो प्लास्टी करो सब बेकार, तब तक आपका कोई ओपरेशन काम्याद में, इसलिए मैंने आप से कहा कि ये फाल्तु ओपरेशन्स मत कराओ, फाल्तु दवाईं मत खाओ, ये बेईवान जो डॉक्टर से इनके पास मत जाओ, यही एक क्या, तो आप चरीर को पर ऐसी क्रपा की है, कि हजारों दवाईं आयुर्वेत में हमको निशुल्क दी है, कोई पैसा नहीं गठता हूं दवाऊं का, अब जैसे मैं आप से कहूं, बेल पत्ते से दवाईं बनती हैं बहुत सारी, आयुर्वेत में, अब बेल पत्ता आप तोड़के लाओ होते हैं उसको पत्तर चट्टा करते हैं, उससे कई दवाईं बनती है, इस्टोप प्रॉब्लम के, सड़क पे लगी हुई है, अभी मैं आ रहा था, मुंगेली से बिलास को तो थोड़ी नजर दरुदर डाली, तो कितनी दवा लगी हुई है पत्तर चट्ता सड़के, घास क तोड़ दो इस्तेमाल करें, ऐसी हजारों दवाएं हैं, किसी पेड़ का पत्ता दवा है, किसी पेड़ की जड़ दवा है, किसी पेड़ का तना दवा है, किसी पेड़ का फल दवा है, किसी पेड़ का फूल बहुत अच्छी दवा है, और हजारों तरे के पेड़ परकरती म हमें दिये हैं, हमको तो बस पहंचानने की देर है, दवाइं तो समें हमें तो आप ऐसी दवाओं का उपयोग करें, और ये दवाइं जो हैं आप बहुत अच्छे से गंभीर बिमारियों को खीक करते हैं, बहुत अच्छे से, बस एक बार हमें उपयोग करके देखने की देर ह तो मेरा निवेदन है कि आप आईटिवेट की दवाएं उपयोग करों, जिन में कोई पैसे भी खर्च नहीं होते हैं, शरील को दुष्परणाम नहीं होता हैं, और दूसरा योग प्राणायाम करों, इसमें तो कुछ भी खर्चा नहीं है, प्राणायाम करने में तो स्वास न प्राणायाम सिखा सिखा कर, हर उस विमारी से ठीक कर दिया, जो अलोपैथी में कभी ठीक नहीं होते हैं, आप जानते हैं, डाइबेटीस का कोई treatment नहीं है अलोपैथी में, लगिन प्राणायाम से ठीक होते हैं, हाइपोटेंशन का treatment नहीं है अलोपैथी में, और यह प्राणयाम से दोनों ठीक हो जाते हैं, अर्थुराइटिस का कोई treatment नहीं, गाउट का कोई treatment नहीं, लेकिन प्राणयाम से ठीक होता है, हमारे शरीर में कही धुंधीर मीमाधियां हैं, मालताओं को गर्भाश में गांट हो जाएं, टूमर हो जाएं, कोई नहीं करेगा ठी प्राणयाम से ठीक होता है, ब्रेन तुमर ठीक होता है, यूट्रस तुमर ठीक होता है, ओवरी का तुमर ठीक हो जाता है, सर्विक्स का कैंसर ठीक होता है, थोर्ट कैंसर ठीक हो रहा है, असी ओफेगस ट्यूट कैंसर ठीक हो रहा है, चैंसर में प्राणयाम काम कर रहा है, तो cancer ठीक हो रहा है, और cancer इतने अच्छे साथ है, और अब American Scientist आने वाले हैं, जन्मरी के महिले में बहुत बढ़ा conference हो रहा है, इंटरनेशनल conference हो रहा है, उसमें आ रहे हैं बहुत सारे विशेशद्ट, यह सीखने, जानने हैं कि cancer कैसे ठीक हो रहा है हमसे, तो जब प्राणयाम से cancer ठीक हो रहा है, diabetes ठीक हो रही है, hypertension ठीक हो रहा है, arthritis ठीक हो रहा है, drama asthema ठीक हो रहा है, compatible paulosis ठीक हो रहा है, जो बीबारियां बिलकुल लाइलाज मानी जाते हैं दुनिया में वो ठीक हो रही है, तो हम क्यों ना इसका उपयोग करें, फाल्तु मेहें तो मेरी आपको यही एक सना है लिविदन है कि आप प्राणयाम करें योग असन करें और आयर में की कुछ दवाओं का उप्योग कर लें तो आपकी लग्वब हर बड़ी बीमारी आप ठीक कर पाएं हमने पिछले दस साल ने यह करके देखा है कि नव सहस्था देश बना सकते हैं विल्ह एक पैसा खर्च प्रेया के दो आपसे में इसे बाड़ा प्रयास बढ़को आपसे निरही दर आप भी जरूर पूछ सकते हैं कि हमें बता नहीं हैं। तो मैं आज आपको कुछ जरूर दंगीर बिमारों के बारे में बताना चाहता हूं। आपके पास अगर डाइरी है तो आप प्रायाम की मदद से, योग की मदद से, आयोगें की दवाओं की मदद से। पर आदमी को इसकी घैंट करी की जरूर है। मैं शुरू करता हूँ डाइबिटीस से, जो सबसे खराब बेमार है। डाइबिटीस भारत में पांच करूर सतर लाग लोगों को है। और तीन करूर को हो जाएगी अगले कुछ सालों में सरकार ये कह रही है। हर दो मिनट में एक मौत हो रही है डाइबिटीस से। और कॉम्प्लिकेशन्स तो बहुत हो रही है। किसी की टिटनी खराब हो रही है, किसी का लीवर खराब हो रहा है, किसी को ब्रेंट हो रहा है, किसी को परलेसिस हो रहा है, किसी को ब्रेंट इस्टोक आ रहा है, किसी को काडिये करेस्ट हो रहा है, किसी को हर्ट अटेक आ रहा है, कॉम्प्लिकेशन बहुत हैं, खतरनाख हैं तो ऐसी इस्थिती में हम चाह करें, मेरी चोई छोटी सी आपको बुजारिश रहसला है कि आप इंसुलिन पर ज्यादा नेर भर ना करें, क्योंकि ये इंसुलिन है वना बस्ते कावरा है, पांच मिनट रोज, सबेरे खाली पे, डाइबिचीस के हरी पेशेंट को, पांच मिन पांच मिनट लगातार करें, इसके बाद कपाल भाती, कपाल भाती आदर भूंटे करें, लगातार करें, क्या है, जटके के साथ और ताकत करें, सांस को बाहर निकाले, और सांस के निकालने के ध्यान दोना है, लेने के ज्यादा परिशामी आपको नहीं करें, लेने का ताम तो शरीक खुद कर लेगा, निकालने का ध्यान रखना है, जटके से सांस निकालने ही है, ताकत से निकाले है, और जब सांस निकालेंगे तो पे अगर थक जाएं तो बीच पे थोड़ी देर रोग के फिर दुबारा शुरू करते हैं, करना आदा गंटे है, और तीसरा एक प्राणयाम करना है, अनुलोग बिलूग में क्या करना है आपको, आपकी दाहिनी नाग को दाहिने आउंठे से बंद करें, और बाई नाग से पूरी सांस को निकालते हैं, फिर बाई नाग से सांस को भरें, और दाहिनी नाग से निकालते हैं, फिर दाहिनी नाग से सांस भरें, बाई नाग से निकालते हैं, फिर बाई नाग से सांस भरें, दाहिनी से निकालते हैं, बस ये है अनुलोग बिलूग बि एक पार दिखा देता हूं, आपा राम से कर पाएंगे। बस आदय मिन्टे ये कर दें, अनलों मिलों मादय मिन्टे का पाज बाती, पांच मिन्ट बसते का, ये बहुत अच्छा ट्रिट्मेंट है डायविटीज के लिए, और इसके साथ आप चाहें, तो आयुर वेद की एक दवा जरूर ले रहे, लेकिन आप चाहें तो अपनी घर में भी बना से, 100 ग्राम मेथी का दाना ले ले, और इसको धूप में सुखा कर पत्थर पे पीसके इसका पाउडर बना ले, 100 ग्राम तेज पत्ता ले ले, इसको 200 ग्राम जामुन की गुठ्वी ले ले, जामुन का भीक है, इसको धूप में सुखा कर इसको पीसकर इसका पाउडर बना ले, और 200 ग्राम बेल पत्र के पत्ते ले ले, इसको धूप में सुखा कर इसको पीस कर इसका भी powder बनाना तो डाई सौ ग्राम बेल पत्र के पत्र उसको सुखा कर पीस के powder बनाना देल सौ ग्राम जामून का बीच या जामून की कुठ्ली उसको सुखा कर पीस कर powder बनाना सु ग्राम मेथी पदाना और सु ग्राम तेज मत्ता ये चारों को पीस लिया पाउडर बन गया अब ये आपस में मिक्स कर लें सब को एक दूसरे में मिलागे बस यही दवा है इसको कैसे खाईगे एक चमच सुगर ले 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 गरम पानी के साथ खाना खाने से घंटे बर पाउडर और एक चमच शाम के ले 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 जब रात का खाना खाते है न उससे घंटे पाउडर तो सुगर शाम एक एक चमच पाउडर गरम पानी के साथ खाना खाने से घंटे बर प यान कर लिया तो यह पक्का मान लिजे कि आपकी डायूटी इस बुर्कुल ठीक हो जाए कोई कारण नहीं है, बहुत सब्सक्राइब के लिए हजारों सब्सक्राइब और यह टाइम टेस्टिट मेडिसीन से, टाइम टेस्टिट माने समय पर जिन दमाओं की परिक्षा हो चु आयोवेड में इनका बहुत अच्छे से वर्णन है, शुगर को कंट्रोल करने और ठीक करने, तो आप यह दवा खाएंगे और प्राणयों करेंगे, बस एक ही बात है जो सावधानी आपको रखनी है, परहेज, डाइबीटीस के सभी बरीजों को थोड़ा परहेज करना है, और परहे जाएज एइसा करना है कि जादा चीजें ऐसी खाएं जिन में फाइबर हो, रेशा जादा हो, हाई फाइबर, लोःफेट डाइट घी तेल वाली डाइट कम हो और फाइबर वाली जादा हो, रेशा दार चीजे जादा काएं, सबजियां सब में रेशे हैं वो खाएं दाल जो खाएं वो छेलके वाली खाएं क्योंकि उन्हें रेशा बहुत होता है छेलके वाली सब दाल खाएं मोटा अनाज जादा खाएं मोटे अनाज में फाइबर बहुत होता है तो मोटा अनाज खाएं दाल सभी छेहिके वाली सबजियां बरपूर खाएं फल आदी ज़्यादा ऐसे खाएं जिन में रेशा बहुत है तो आपको ऐसी गये केडी है जो हाई फाइबर है और फैट में कम है और दूसरा एक परहेज है चीनी ना खाएं चीनी छोड़ते हैं क्योंकि डाइबिटीज की इस पूरी बीमारी को ठीक होने में चीनी सबसे बड़ी रुकापट है आप जो चीनी खाते हैं ना इसमें तकलीफ ही तकलीफ है आपको एक दो बात मादू मैं चीनी के बारे में इसमें कोई ऐसा यह तो एक बात है और जिसके साथ आप इसे खाऊगे उसे भी हजम नहीं होने देगा जैसे खाने के साथ आपने चीनी खाई तो चीनी तो हजम होगी नहीं खाने को भी नहीं हजम होने देगी इसमें है कि आयो आप खा रहा है मीठापन भी उसका आपके काम बने है देखो जो मीठापन हमारे बहुत काम आता है उसका नाम है फ्रक्ट्रोज सुक्रोज भी एक मीठापन है फ्रक्ट्रोज भी एक मीठापन है फ्रक्ट्रोज जो है न वो काम आता है अपने शरीप को फ्रक्ट्रोज किसमें होता है चीली को छोड़ कर भगवान की बनाई हर मीठी चीज में फ्रक्ट्रोज होता है जैसे आम है पका हुआ उसमें फ्रक्ट्रोज है केला है उसमें फ्रक्ट्रोज है अंगूर है नाशपाती है अम्रूद है संत्रा है मुसम्मी है, सीधे शब्दों में कहूँ, उसे खाऊ और ये इंसान की बनाई हुई चीनी है, इसे मन खाऊ क्योंकि इंसान जो है न वो शैतान हो सकता है भगवान कभी शैतान में होता है चीनी बनाता है आदमी और फल बनाए है सब भगवान है तो भगवान की बनाएगी मीची चीज़ है भरपूर खाओ, उसमें कोई तकलीफ जादा नहीं आएगी, आपको चीनी हटा दो अपने बेर से, जो डाइबिटिक पेशिंट है वो तो हटा दी, हटा ही दे, जो नॉन डाइबिटिक हैं उनसे भी मेरी अपील है कि आपको हटा तो आप गुलोगे फिर हम क्या खाएंगी मीठा, गुड़ खाओ ना, गुड़ बहुत अच्छा है आपको, चीनी से हजार गुना अच्छा है गुड़, मैं गुड़ और चीनी की जड़ा तुलना समझा दू आपको, गुड़ में कैलशियम बरपूर है, गुड़ में आप जान दे हैं कोई भी आदमी जब पहली बार घुटका खाता है तो फ्री में ही खाता है, पहली बार अपनबा को खाएगा, फ्री में खाएगा, पहली बार सिगरेट पिएगा, फ्री में पिएगा, पहली बार दारू पिएगा, फ्री में पिएगा, फ्री में पिएगा अंग्रे जोंको हमारी ये कमजोरी का पता चाहिए गया कि भारत में अगर कोई चीज फैला नहीं है तो फ्री में बांटो पहले है, फिर यही भारत वासी खरीदेगी है, चाय बेची उन्होंने, तो ऐसी फ्री में भी लाइए, चीनी भी ऐसी लाइए, तो हम चक्कर में फस पहले फ्री में लेते रहे, इतिराजत पड़ देए फिर खरीद के, और आज ऐसा बुरा हाल है पूरे देश का, कि सारा देश डूप गया इस चीनी, चाय में चीनी, धूप में चीनी, दही में चीनी, लसी में चीनी, मिठाईयों में चीनी, कई अधुत लोग तो ऐसे हैं, जो दाल में भी चीनी डाल के खाते हैं, हाँ, बिना चीनी की दाल भी ने खाते हैं, सब चीनी डाल लेको, बला करें बगवान इन सब का, जल्दी इनको बुद्धी आये, ये चीनी से मुप्त हो जाए, और मैं आपको एक बहरी बात कह रहा हूँ, कि अगरे तो ने यहां त सब चीजे शुगर फ्री बना रहा हैं, आज जाओ, अप इंगलेंड में जाओं, लंडन में, बड़े डिपाटमेंटल स्टोर्स में, हर मिठाये शुगर फ्री मिल जाएं इनको, बला आप, बला, शुगर फ्री केग बन रहे हैं, शुगर फ्री चॉकलेट बन रही है, एक सो बीस की, ये सारे दुश्परिणाम चीनी का है, और चीनी से भी ज़्यादा फितरना चीज इन्हों ने बनाई थी, सैक्री, पहले ये जागरती इतनी ज़्यादा आ गई है, डॉक्टर्स लगे हैं, बड़े-बड़े हेल्थ एक्सपर्ट्स इसमें लगे हैं, इसकूल म तो शुकर फ्री और उन्हीं की विक्री बढ़ बे लो, तो वहाँ जादू उटा गए, और वो समझ गए, और उन्होंने देखा, कि उनके मुटापे का कारण चीनी है, उनके हाईब्रेट प्रशर का कारण चीनी है, उनके देश में डायबिटीज का कारण चीनी है, ब्रेन चीनी से आती है, तो वो मना करना है, कि मत खाओ, और अच्छे से उनके हाँ ये बात चली पड़ी है, ता सांसद शुगर लाओ भी के हैं, और इन्होंने कंट्रोल कर रखा है, पूरे देश की पॉलिटिक्स को, प्राइम मिनिस्टर को ही बने, चलती ही नहीं की है, और हर प आपको मालू है, गन्ना सबसे सस्ता खरीदा जाता है इस देश में, और चीनी सबसे महगी बिक्ती हैं इस देश में, ये क्या चक्कर रोट, लूट रहे हैं ये सारे देश में, गन्ना किसानों को तीन-तीन साल पेमेंट नहीं करते हैं, ये चीनी मिलवारी है, किसान विचा सारे तड़कते, परिशान होते, चक्कर काटते हैं, और पेवेंट होता है, तो भी सबसे कम कीमत लाएं, और चीनी सबसे महगी कीमत पर देशती हैं, बीच का साहरा पैसा लूट के ये अपनी खराब राजनीत को और देश के ऊपर गलत कानुनों को ठोगते हैं, तो अगर अगर आप में गुड़ खा लिया, तो चार घंटे में ही वो खाना आपका पचेगा, ये गुड़ पर हमारे आयुर्वेद की सबसे बड़ी रिसर्च, तो आप खाने के बाद गुड़ जबूर खाएं, खाना जल्बी पचेगा, और इसका उल्टा है, अगर आप में खाने खाने के बाद थोड़ी चीनी खाई, तो ये खाना तो पचेगा नहीं, कम से कम आठ गंटे तक, और वो चीनी को पचाने में पूरा खाना बरबाद हो जाएगा, लेकिन चीनी पचेगी लेकर, चीनी में एक क्यमिकल जो हमेशा याद रखी खा रहे हैं, तो वो आपके शरी ये चली तो जाती है शरीर में, चीनी के साथ, लेकिन विकलती नहीं बाहर है, हमारे शरीर की ऐसी व्यवस्था है, जिसमें कोई गंटगी, कोई कच्रा गया, तो या तो यूरीन के साथ निकल जाएगा, तेशाप के साथ, नहीं तो इस्टूर के साथ, महीं के साथ, नहीं जरूरत हुई तो बल्गन के साथ निकल जाने का बगवाल में व्यवस्ता बना रहे है। लेकिन चीनी का जो सल्फर है ये नहीं निकलता हूँ। ये जमा होता रहता है, रत्त में जमा होता है, खूम में जमा होता हूँ। और एक लिमिट जब ये क्रॉस कर जाने भारत से गए, तो चीनी भी उनके साथ हम भेज देते। साहे चीनी मिलें उठाके पूर ले जाते हैं यहां से, क्योंकि इसमें कबाण और कच्रा है और कुछ है नहीं, तो देश का भला हो जाता। वापस हम फिर गुड़ खाने लगते, गुड़ बनाने लगते। यकिन वो नहीं हुआ, अग्रेजों को भगा दिया, चीनी को रख लिए। और आप स्वस्ति बनेंगे, निरोग बनेंगे, यह मैं आपको गारंडी दे रहा हूँ। आप चीनी छोड़ के आज से शुरू करके देखिए। 15 दिन में बेट कर लिए। आपको आश्यर नगेगा कि आपका बजन कम हो रहा है। 15 दिन में, कितना भी बेट आपका बढ़ा है, चीनी छोड़ के देखिए, सब बजन कम हो जाए। तोन बाहर मिकलिये, पेड बाहर मिकला अचीनी छोड़ के देखिए पेट अंदर चपहिए। बट ले का दर दहरी। कमर का दर दहरी कंदी का दर्द है। सब में आराम हो जाए। नीद अच्छी जोड़ के देखिए कम हो जाए। माईगरेन आपका जो है ना बहुत तकलीफ दे रहा है, चीवी छोड़ के देखिए फतम हो। एक चीवी छोड़ते ही बहुत तरह के रिलीफ होना शुरू होते हैं और आप सबसे बड़ा रिलीफ ये पाएंगे कि आपको शरीर हल्का लगेगा हर तरह से, छोड़ते ही हमने हजारों की छोड़बाई और सब एक ही बात करते हैं कम हो गया, पहले से अच्छी मीद आ रही है, बुद्वे का धर्त कम हो गया, कमर का धर्त कम हो गया, कई तरह की सब्ली चुकाम, तरह तरह की स्टोफिलिया, साइनस जैसी बीमारी होना, रिलीफाय, क्योंकि खूनशुत होने लगाना, तो सब चीकी होने वाला है, तो आप इसको करिए, और दूसरों को भी बताइए, और आप इस काम को थोड़ा गंबीरता से कर पाए, तो आप स्वस्त होने के रास्ते पर आगे बढ़ जाएंगे, बीमानियां बहुत कम हो जाएंगी, तो डाइबिटीज के बहाने मैंने आप से ये बात कही, थोड़ा जल्दी जाएंगे, तो आप तीनों प्राणयां करिए, बस्तर का पांच मिनट का बाद मर्दी आदर गिंटा, अंग्लों गिरों आदर गिंटा, और हर दिर, थोड़ी कुछ आयों में दिर दवाएं ले ले लिए, जो घर में ही है, जैसे बहुत अच्छी दवा आपके घर में है, दारी चिनी, दारी चिनी मसाले के रूप मे हम यूज करते हैं, वो आप खरी, आदा चुमच दारी चिनी, गरम पाने के साथ, बहुत अच्छी दवा है, यह जैसे दोनों में से कोई एक, या तो ओ, या तो भी, इस दूसरी आदा चमच लीजे, एक गिलास गरं पानी में र ये बहुत जल्दी आपका हाई बीपी ठीक करें बेड से दो महिने में बिलकुल नॉर्मन करते गाँ और एक तीसरी दवा है हाई बीपी के लिए अर्जुन की छाल अर्जुन एक वरक्ष होता है कहीं भी मिलता है तीस गड़ में तो शाइद हर जली हर गाम में मिल जाता है ये ब्रक्ष का 25 रूपए किलो में मिलेगी बहुत सस्ती इस अर्जुन की छाल को धूप में सुखाके पत्थर में पीसके बना लीजे इसका पाउडर आदा चमच पाउडर आदा गिलास गरम पानी विलाखे लेगे जाए बहुत अच्छा होगा कि आदा चमप चर्जुन च्छान पाउडर को आदा गिलास गरम पानी में जुनकी च्छान और एक अच्छी दवा है अपने घर में उसका नाम है लौकी का रस एक कप लापांच उदिना पत्ता पांच तुनसी पत्ता पिलाके तीन चार काली मिर्च पीस के ये सब गाली के पीना बहुत अच्छे है इसे आपका प्लुपी चीट करे रहे हैं और ये हिर्दय कोगी बहुत व्यवस्तित कर देता है पर अपुझनी स्वामी रामदेव जी ने पिछले दस वर्षों में करूनों भारतवासियों को लौकी का रस पिलाए और गंबी रूप ठीक हुए हुए उनके डायविटी चीट हुए हरीविटी चीट हुए आज इस्तती ये है कि जो लौकी कभी दो रुपाई किलो भिका करती थी अब वो बीस रुपए के रोगों क्योंकि डिमांड बढ़ी ना तो कीमत बढ़ लेती है हमें इसका कोई अफसोस नहीं अगर थोड़ी कीमत भी बढ़ी तो फाइला किसी किसान कोई मिल रहा हुए आप चाहें तो लौकी को अपने घर में भी लगा सकते हैं लौकी के बारे में कहा जाता है कि खराब से खराब जमías पर लौकी की बेख फैला गीजे तो नीचे का तापमन कम हो जाएबा अंधर नौकी तो मिलेगी एफ्रेश घर के अंधर का तापमन कम हो को किरके देखा में तो और इसमें कम से कम तीन से के भी पास है दस फिट लग पाँच हजार रोपे की लौकी पैदा कर सकते हैं। कम से खुद कहा सकते हैं, परुशियों पर खिला सकते हैं। क्योंकि ये बहुत भरपूर फल देने वाली है। बेल क्रीपर है, सुर्ष के प्रकाश को जादा उशुशित करके काम करने वाला ये पहता है। तो आप लौकी का रस्पी है, बहुत अच्छा है। बेल बत्र के पत्ते ये हाई ब्रट प्रशर में बहुत कामात है। आप इसको उप्योग करिए। पाँच पत्ते ले ली थे बेल बत्र के, पत्तर में पीसके बनाएए उसकी चट्नी। और जो चट्नी मल गई बेल पत्ते की उसको एक बिलास पानी में डालके खूँद गरम कर देजे। इतना ये सबसे जल्दी हाई ब्रट प्रशर को ठीक करता है। और ये बेल पत्र आपके शुगर को भी नॉर्मल कर देगा। जिनको हाई ब्रट प्रशर और डाइबिटीव दोनों हैं। उनके लिए ये सबसे अच्छी दवार बेल पत्र शुगर भी ठीक होगी ब्रट प्रशर भी और ये बेल पत्र वही है जो हम शंकर भगवान को अर्पित करते हैं। मेरा जीक में बेदन है कि आप जब शंकर भगवान को बेल पत्र अर्पित करते हैं। मैंने इसका हिसाब निकाला था कि जितने शंकर जी के मंदिर भारत में हैं, सावन के महीने में, सावन का महीना सबसे ज़्यादा है। रोज सुबै खाली पेट। हमारी भारत की जो गाये हैं, जिसको हम देशी गाये कहते हैं, स्वदेशी गाये कहते हैं, इसका आधर कप मुत्र रोज सुबै खाली पेट कोई भी पी है, और यही गोमुत्र बहुत अधुध है, यह हाई ब्लद प्रशर को ठीक करता है, यह लो बीपी को भी ठीक कर लेता है, दोनों में काम आता है, और यही गोमुत्र डाइबेटीस को भी ठीक कर लेता है, अगर आप खाली गोमुत्र बी रहे तो आपकी शुगर भी ठीक हो, पी रहें तो दमा भी ठीक होता है, स्थमा ठीक होता है, टूबरकुलोसिस ठीक हो जाता है, वो पूते हैं. हमने परिक्षण करगे देखा है, कि अगर किसी व्यक्ति को आप ऐलोपैथित मेडिसिन दें, उनकी टूबरकुलोसिस एक बार खीक होती है, दुबारा नहीं आती है, इतना प्रभादी है, तुकि ऐलोपैथि में तो कोई दवा नहीं देखा है, आयो वेड में बहुत सबसे अच्छी दवा है गोड़, यह जो गोड़ है यह पानी में घोई के नमक मिलाके नीपू का रस दानी के प्लिव, एक गिलास पानी, 15-20 ग्राम या 25 ग्राम तक गोड़ मिलाओ, और उसमें डालो नमक और डालो नीपू का रस और पीड़ा है, दिल में दो तीन बार प सबसे जल्दी ठीक होगा, और यह अच्छी दवा है लोगी बीड़ी की, बहुत बढ़ी ड़ा, अगर आपकी पास ठोड़े से पैसे रहे, तो रोज अनार का रस पे हो, नमक डालो नमक डालो नार का रस बहूप बहूत जल्दी लोगी पी ठीक हो, रहनार का रस बहूप, पर पर आंके कि बिए भषका इतला। सब्सक्राइब पर किर फिए खभाँमगे। मक्खन विष्री मक्खन तो जो घर में आप कासे वजार वाला नहीं दही बनाए के उसमें से मक्खन जो लिकलता है वो मक्खन ताजा और विष्री विला के कौँ श्री करश्म बगभान की डाइट है मक्खन विष्री रोच खादे और इसी की ताखत से कंस को मारें जरासन को मारें इसी की ताखत से मतलब मैं आपको बड़ी गेरी बात करता है डाक्टरी की जो पढ़ाई है इसका सिलेबस तो आप जानते ही यूरूपियन अमेरिकन वो ख़जबना है वो जन्री डाइजेस नहीं होता है वो पर दही में बठानी चलाते हैं यह मक्खन निकलता यह सबसे जल्दी डाइजेस्ट होने वाला फैट है इससे जल्दी कोई चीज नहीं है और मक्खन के साथ अगर मिश्री मिक्स हो गई तो यह एक दूसरे के ऐसे जबलकस के दोस्त है कि इनका कहना मेरा तो आप सभी को देने है कि आपके भरते फोटे लोग बीपी में इतने अची लाके पी एक गिलास दूद एक चमच घी और घी ये गायवाला ना मिले तो महस वाला भी चले लेकिन अच्छा गायवाल और गाय वही जो देशी इन चमच भी एक गिलास दूद रूच रात को पी के सोजाव उती है नमक का पानी प्यों पानी में नमक डाले के पीते हो जो सबसे गरीब रोग है जो ना मक्खन खा सकते है ना विश्री ख तो उनको बता dough कि पानी और नमक इतना तो पी ही सकते है और गरम पानी के साथ पेल से जड़ी कुछ बाते कर ले हमारे अजवाईं में लें कक्ची अजवाईं सबके घर में हैं आदा चम्मच अजवाइं एक चम्मच गुड़ दोनों मिलाएं और चवा के खाएं पीचे से करब पानी पी ले और ये रात में ही खाएं सोते समय जिनको कॉंस्टिपेशन बहुत रहता है पेट साफ नहीं होता बुर रात तो सोते समय एक चम्मच गुड़ आद्या चम्मच अजवाइं मिलाके चवा के खाएं जो सकता हैं काला मोतिया हो सकता है है जो कंख़ा के साथ एक अच्छी और दमा है गली गली का इंफेक्शन है हल्दी इसके मालके शुरूर दार हो सारी कॉंप्लिटेशन चूने से ठीब होता है अक्सर हमारी मातावन को बढ़ती हुई उपर में ऑस्टियो पूर किसी बीमारी के लिए जाने ही नहीं पड़ेगा किसी डॉक्टर के पर से और दमाएं बढ़ी जो अपने आसपास हैं रसोई में जो दमाएं हैं रसोई के नजदीक में जो हमरा किचिन गार्ड़ नहीं करते हैं बढ़ी की और रहां करने वाली बात यह है कि भारत की सरकारों ने बारे पंच वार्शिक योजनाएं इस देश में लगाने गरीबी हटा कि वासियों को जोड़ लेना है और तब इन बेई मानों से लड़ाई शुब करें तब माता की भारत माता की बंदे आत्रम बंदे आत्रम बंदे आत्रम आप सभी उपस्तित मांग हो प्रम आदरणी सत्मिवार आज इस काल करंपूर जो हाईजित के हमारे प्रम सत्थे संजय गुलारजी जो हमारे संद्शक है आदरणी नियाशुंकर जी जो पतासमाली अद्रच्ष है हालडी रवीद संद्शकारजी जो हमारे गिंद्री करभारी है जया बहुत